तो क्या आप लोग भी कंफ्यूज हैं इस बात को लेकर कि बरसात की सब्जियाँ अब लगा देनी चाहिए? कब लगाएँ, कैसे लगाएँ, किस तरह लगाएँ? आज की वीडियो में मैं हर एक इस टॉपिक पे बात करने की कोशिश करूँगा कि क्या बरसात में लगने वाली सब्जियाँ, यानी जून जुलाई में लगने वाली सब्जियाँ मई के लास्ट वीक में लगा सकते हैं। देखिए, बारिश तो आ चुकी है, तो क्या जब बारिश आने लगी अब, तो क्या अब हम लोग बीज बो दें? आज मैं इस पे आपको डिटेल पे वीडियो बनाऊंगा with my five years of experience, कि ताकि आप लोग समझ पाएँ और मौसम की क्या ट्रेजेडी है जो कि वो फॉलो करके आप लोगों को बेवकूफ़ भी बना सकता है। आज हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे ओवरऑल। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, भले ही आप लोग वीडियो लाइक करें या ना करें, क्योंकि उससे क्या होगा, आपकी नॉलेज गेन होगी और आपको अच्छे से समझ आएगा। तो बस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लेना। Hello terrace gardeners and my dear fam, once again welcome back on another video. तो अब जब बारिश आ चुकी है, आप लोग देख रहे हो कि मानसून की तरह कुछ दिन से, खासकर नॉर्थ ईस्ट की बात करूँ या हमारे इंडिया के अक्सर रीजन्स में rainy season स्टार्ट हो चुका है। क्या ये rainy season है या केवल ये बिना मौसम बरसात है? सिंपल वर्ड्स में अगर आप लोग के एलिमेंट टर्म्स में आप लोग को समझाऊं तो ये बिना मौसम बरसात है। अभी मानसून नहीं आया। मानसून जनरली हमारा जून के लास्ट वीक में आता है और अभी से देखिए आप लोग पूरी मई में अगर आप लोग को बताऊं तो हर एक एक हफ़्ता दस दिन या हदोहद बारह से पंद्रह दिन का गैप लेके पूरे अप्रैल से हमारे इधर इंडिया में बारिश हो रही है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ये अदर टॉपिक है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्लाइमेट चेंज के कारण ऐसा होता है या ये डिपेंड करता है बारिश पे। तो अगर मैं आप लोग को बताऊं, ये सीज़न बिल्कुल भी क्या लायक है कि हम लोग अब बीज बो दें। कई सारे लोग कंफ्यूज पड़े होते हैं इस बात पे कि अब जब बारिश होने लगी, बीज को वो टेम्परेचर मिलने लगा, उसका फेवरेबल कंडीशन मिलने लगी कि जब बादल भी आ गए तो बीज बो दे, हमारा प्लांट हमें जल्दी से हार्वेस्टिंग देने लगेगा। अक्सर लोग यही गलतियां करते हैं और बरसात में उगाई जाने वाली सब्जी जैसे कि लौकी, तोरई, कद्दू, भिंडी, बैंगन और कई लोग तो पालक वालक भी बो देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आप लोग को बताऊं, कई बार गर्मियाँ लेट पड़ती हैं, उसी तरह कई बार मानसून भी जल्दी आता है, लेकिन ये कोई मानसून नहीं है, ये बिना मौसम बरसात है। जैसे ही अभी कुछ टाइम तक अक्सर rainy season में होता ये है दोस्तों कि rainy season सीज़न में लगातार बारिश होती रहती है, तो जो एकदम हार्श सनलाइट पड़ती है हमारे सन की, वो हमारे पौधे पे नहीं पड़ने पाती, क्योंकि बारिश तुरंत तुरंत एक दो दिन, एक दो दिन गैप पे और कई बार तो दो तीन दिन कंटिन्यू भी चलती रहती है। तो ऐसे में जो हमारे न्यू seeds जर्मिनेट होते हैं वो मरते नहीं हैं।
और अगर हम लोग इस सीज़न की बात करें तो ये बिना मौसम बरसात एक चीज़ में मदद कर सकता है, कटिंग। अगर आप लोगों ने कटिंग लगानी है तो आप लोगों ने इस टाइम तक तो कटिंग लगा ही लेनी चाहिए। आखिर मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, आप लोग जानिए। इस वक्त का जो क्लाइमेट है वो ठंडा है और थोड़ा बहुत मॉइस्चर अभी हमारे एयर में है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोग कटिंग लगाओ, चाहे प्लूमेरिया हो, हिबिस्कस हो और रोज़ की भी लग जाएगी, लेकिन थोड़ा ज़्यादा वो टाइम कंज्यूम करेगी, लेकिन लग ज़रूर जाएगी। तो कुछ बेसिक कटिंग्स लगा सकते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ ग्राफ्टिंग की तो नहीं, अभी इस वक्त हम लोग ग्राफ्टिंग नहीं कर सकते, क्योंकि ग्राफ्टिंग को थोड़ी सी भी धूप पसंद नहीं होती और जब बहुत ज़्यादा बारिश हो रही होती है, जब धूप नहीं निकलती, तब जो हमारी पौधे की रूट्स होती हैं वो हमारे जो पॉटिंग मिक्स होता है उसमें अच्छे से फैलती हैं। तो ग्राफ्टिंग ना अभी करें आप लोग, ना ही वो कोई और दूसरा जैसे सीड जर्मिनेशन का आप लोग को काम नहीं करवाना, बस आप लोग अभी कटिंग कर सकते हो। और बहुत सारी इंपॉर्टेंट वर्क जैसे कि मिट्टी तैयार करना, इन सब पे आप लोग ध्यान दीजिए, ये सब ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी जो भी आपने ये देखा जड़ सी, ये कोई जड़ नहीं, ये रस्सी थी नारियल की, जिसका कि मैंने जाल बनाया था, नेट बनाया था, लौकी, तोरी, कद्दू, करेला और खीरा, ककड़ी, इन सब की बेल चढ़ाने के लिए। तो आप लोग बेल भी बना लीजिए, क्योंकि सॉरी आप लोग नेट बनाया लीजिए, क्योंकि जो नेट होता है उस पर ही हमारी बेलें चढ़ती हैं और जब उस पर फ्रूट लटकता है तो एक शो भी बहुत अच्छा आता है। साथ ही में जो नेट होता है उससे हमारे पौधे में कीड़े भी नहीं लगते। होता क्या है कि अगर हमारी जो मिट्टी में जब बैल फैलती है तो उसकी अच्छी ग्रोथ नहीं होती, क्योंकि मिट्टी का जो मॉइस्चर होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो बस ये कुछ काम थे जो कि आप लोग को कर लेने चाहिए और कुछ बातें हैं जिनका अगर आप लोग ध्यान रखोगे तो आप लोग अच्छे से गार्डनिंग कर पाओगे। और हाँ, मई में तो आप लोग को बिल्कुल भी बीज नहीं डालने। तो उम्मीद है आपको आंसर मिल गया होगा कि आप लोगों को कोई सी भी बीज अभी नहीं डालना है। आप लोग पंद्रह जून के बाद से भले बीज डाल दो, वो चल जाएगा, लेकिन अभी पंद्रह दिन पहले एडवांस में मत डालिए। Thank you.